Klaasen and Marco Jansen दोनों ने इंग्लैंड की धज्जियाँ उड़ा दी। इतनी मारे ना, इतना मारे ना कि सोच रहे होंगे भाई कौन बल्लेबाज ये है। नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है Sports Gyaani YouTube channel and Facebook page में। क्या बैटिंग की है आज साउथ अफ्रीका ने, क्या बैटिंग की है सिर्फ दो बल्लेबाजों ने। Klaasen, Klaasen कितना खतरनाक बल्लेबाज है, और उसके बाद इनके मार्को जॉनसन बहुत ठुकाई किए, बहुत ठुकाई किए। आज साउथ अफ्रीका ने वानखेड़े मुंबई में इतनी रन मार दी है, इतना रन मार दे कि रात भर सोएँगे, सो के सोचते रहेंगे भैया क्या हो गया मेरे साथ, क्या हो गया मेरे साथ। और डिकॉक देखो आज आउट हो गए, बैक टू बैक सेंचुरी मारे थे, बट डिकॉक आज नहीं चले, चार रन पे आउट है। बट इनके बीच जो पार्टनर्स पे हेनरिक को लाया गया, वेंडर डसन के बीच एक अच्छा पार्टनर हुआ। हेनरिक ने आपके 85 रन बनाए 75 बॉलों पर। वही बात किया जब वेंडर डसन ने 60 रन बनाए 61 बॉलों पर, ये अच्छी पार्टनरशिप थी। उसके बाद से शुरू हुआ मार्कम मकरम ने अच्छी बल्लेबाजी की, चौवालीस रन, बयालीस रन बनाए, चौवालीस ठीक ठाक था। उसके बाद Klaasen की बैटिंग, मिलर भी जल्दी आउट है। Klaasen और आपके मार्को जॉनसन, Klaasen और मार्को हेनरिक जॉनसन, जो Klaasen ने 109 रन बनाए सड़सठ बॉलों पे, 109 रन सड़सठ बॉलों पे, जिसमें इनके 12 चौके और 4 छक्के भी थे। एवरेज एक सौ बासठ का, एक सौ बासठ का। एक मार्को जॉनसन की बात कर लो, मार्को जॉनसन ने 75 रन बनाए सिर्फ 42 बॉलों पे, 3 चौके और 6 छक्के भी मारे, 178 का एवरेज, समझ रहे हो ना। बहुत एक बार 400 मार चुकी है, दोबारा से 400 के करीब पहुँच चुकी है। और क्या खतरनाक बैटिंग। और 399 रन, एक रन से चूक गई साउथ अफ्रीका 400 रन बनाने में। लास्ट ओवर में रन ही नहीं बना और 5 ही रन बन पाए, 2 विकेट गिर दिए। तो साउथ अफ्रीका ने टोटल बनाए 399 रन 7 विकेट के 50 ओवरों में। मैं बात करूं 7 विकेट, बॉलिंग की बात किया जाए आपके Russell Topley 8.6 over 88, 89 run 3 wicket. उसके बाद डे-, डेविड विल्ली 9 में 61, जो रूट 6 में 48, आपके नए बॉलर थे इनके ग्यू एटिंगटन 9 में 60, मार्क वुड 7 में 76। उसके बाद आदिल रशीद 10 में 61। Adil Rashid is the good bowling, good bowling की है। आदिल रशीद की वजह से इतना रन था, 450 रन बन गया होता। ओ my God, oh my God, मतलब यार सीरियसली यार ये बहुत बड़ा कह सकते हो मार पड़ी है बल्ले बॉलरों को, मतलब वर्ल्ड कप में बहुत मार, इंडियन बचे हैं अभी तक, इंडिया को मार नहीं पड़ी है खासकर, बट सभी बॉलरों को मार पड़ चुकी है। आप लोग क्या सोचते हो, Klaasen क्या इंडिया के खिलाफ ठोक सकता है अच्छा रन? कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मुझे तो डर है भाई Klaasen से, डिकॉक से डर तो रहेगा ही। Thank you and bye bye and take care.